हेलो दोस्तों, क्या आप GOOGLE में नौकरी पाने का सपना देख रहे हैं? तो यह वीडियो आपके लिए। मैं आपको बताऊंगा कि GOOGLE interview को कैसे पास करें, आसान टिप्स और एग्जांपल्स के साथ। मेरा नाम मोहम्मद तंजीम है और आप देख रहे हैं Jobs A To Z। तो चलिए शुरू करते हैं। स्टेप वन, प्रोसेस को समझें। सबसे पहले GOOGLE को, GOOGLE की जो interview प्रोसेस है उसको हमको समझना होगा। GOOGLE में interview तीन हिस्सों में होता है। सबसे पहले फ़ोन पर एक interview होता है, इसे फ़ोन स्क्रीनिंग कहते हैं। फिर टेक्निकल interview होता है जिसमें आपको कोडिंग और टेक्निकल सवाल पूछे जाते हैं। लास्ट में आपको कंपनी में जाकर interview देना होता है, इसे ऑन साइट interview भी कहते हैं। इस प्रोसेस को समझने से आपको पता चलेगा कि किस चीज़ की तैयारी करनी है और कैसे करनी है। स्टेप टू, बेसिक्स को मजबूत करें। GOOGLE interview में आपके बेसिक्स बहुत मजबूत होने चाहिए। इसका मतलब है कि आपको डेटा स्ट्रक्चर और एल्गोरिथम के बारे में अच्छे से पता होना चाहिए। एग्जाम्पल के लिए आपको किक स्टार्ट और किक सॉर्ट और मर्ज सॉर्ट जैसी सॉर्टिंग एल्गोरिथम के बारे में पता होना चाहिए। इसके अलावा आपको हैश मैप और लिंक्ड लिस्ट जैसी डेटा स्ट्रक्चर भी अच्छे से समझनी चाहिए। ये बेसिक्स आपको interview में मदद, मदद करेंगे। स्टेप थ्री, कोडिंग प्रॉब्लम्स की प्रैक्टिस करें। अब बात करते हैं कोडिंग प्रॉब्लम्स की प्रैक्टिस करने की। इसके लिए आप लीट कोड, हैकर रैंक और कोड सिग्नल जैसी वेबसाइट्स का यूज़ कर सकते हैं। इन वेबसाइट्स पर बहुत सारी कोडिंग प्रॉब्लम्स होती हैं जिसे, जिन्हें आप सॉल्व कर सकते हैं। खासतौर पर ऐसे एरे, स्ट्रिंग्स, ट्री और डायनेमिक प्रोग्रामिंग से जुड़े सवालों पर ध्यान दे सकते हैं आप। इन सवालों को सॉल्व करने से आपकी प्रॉब्लम सॉल्विंग स्किल बढ़ेगी और आप interview में अच्छा परफॉर्म भी कर पाएंगे। स्टेप फोर, सिस्टम डिज़ाइन पर काम करें। अगर आप सीनियर पोस्ट के लिए interview दे रहे हैं तो सिस्टम डिज़ाइन की तैयारी भी ज़रूरी है। GOOGLE में आपको बड़े सिस्टम डिज़ाइन करने के बारे में पूछा जा सकता है। अब एग्जाम्पल अगर आप देखते हैं तो एग्जाम्पल के लिए मैं आपसे बताऊंगा, जैसे आपसे पूछा जा सकता है कि यूट्यूब जैसा स्केलेबल सिस्टम कैसे डिज़ाइन करेंगे। इसमें आपको लोड बैलेंसिंग, डेटा स्टोरेज और यूज़र ऑथेंटिकेशन या ऑथेंटिकेशन जैसी चीज़ों के बारे में सोचना होगा। इसलिए सिस्टम डिज़ाइन की तैयारी भी बहुत इंपॉर्टेंट है। स्टेप फाइव, Behavioral Preparation, जिसको व्यवहारिक तैयारी भी कहते हैं। तो आप GOOGLE interview में बिहेवियरल क्वेश्चंस भी पूछे जाते हैं ताकि वे जान सके कि आप क्यों, आप उनकी कंपनी के कल्चर में फिट होते भी हैं या नहीं, ठीक है। तो जैसे अगर एग्जाम्पल मान लें तो आपसे पूछा जा सकता है कि एक समय के बारे में बताएं जब आपने एक इंपॉर्टेंट चैलेंज को फेस किया हो। ऐसे सवालों की तैयारी के लिए आप स्टार मेथड यूज़ कर सकते हैं, जैसे कि स्टार के लिए सिचुएशन, टास्क, एक्शन, रिजल्ट, इस तरीके का आप यूज़ कर सकते हैं। इससे आपको जवाब, इससे आपका जो जवाब है वो ज़्यादा इफेक्टिव लगेगा। Step six, mark MockInterview. MockInterview दोस्तों क्या है कि इसमें आपको बहुत ज़्यादा फायदेमंद होती है ये MockInterview. आपको अपने दोस्तों के साथ मॉक, MockInterview करना होता है। ये आप प्रैम्प और इंटरव्यूइंग डॉट आई ओ जैसी वेबसाइट्स का यूज़ कर सकते हैं। इसमें क्या होता है कि आप MockInterview से आपको interview के फॉर्मेट को समझने और अपनी कमियों को इम्प्रूव करने में मदद मिलती है।
इसमें आप अपने दोस्तों से फीडबैक लेकर अपने परफॉर्मेंस को और बेहतर भी बना सकते हैं। स्टेप सेवन, रिव्यू और इम्प्रूवमेंट। अपनी तैयारी के दौरान यह भी ज़रूरी है कि आप अपने आंसर्स को रिव्यू करें और उनसे सीखें। एग्जाम्पल के लिए, अगर आप कोई कोडिंग प्रॉब्लम सॉल्व कर रहे हैं तो बाद में अपने सॉल्यूशन को दोबारा देखें और देखें कि आपने कहाँ गलती की। इससे आप अपनी गलतियों से सीखेंगे और अगली बार और बेहतर करेंगे। कंक्लूजन और लास्ट टिप्स। दो दोस्तों, ये थे कुछ आसान टिप्स GOOGLE interview की तैयारी के लिए। चलिए अब एक बार फिर से रिव्यू कर लेती हैं कर लेते हैं जो जो हमने आज सीखा हुआ है। तो सबसे पहले हमने बात की थी GOOGLE interview की प्रोसेस को समझने में, दूसरा अपने बेसिक्स को मजबूत करने के बारे में हमने पढ़ा था, उसके बाद कोडिंग प्रॉब्लम्स की प्रैक्टिस कैसे करें ये मैंने बताया था, उसके बाद चौथा जो स्टेप था सिस्टम डिज़ाइन पर काम कैसे करें, और पांचवा जो स्टेप था दोस्तों बिहेवियरल क्वेश्चन जो व्यवहारिक तैयारी होती है उसको कैसे प्रिपेयर करें, सिक्स था दोस्तों MockInterview को कैसे तैयारी करें, और सेवेंथ है अपने आंसर्स को, को रिव्यू और इम्प्रूवमेंट कैसे करें। लास्ट में कुछ और टिप्स मैं आपको बता देता हूँ, जैसे कि इंटरव्यू के दौरान शांत रहें, सवाल पूछने से न डरें और सोच समझ कर आंसर दें। जैसे कि आप कुछ सोच समझ कर आप अच्छा आंसर देंगे तो आपका आंसर अच्छा रहेगा। अगर आपको कोई सवाल समझ में नहीं आता है तो आप पूछ लें बेझिझक, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। ये दिखाता है कि आप ध्यान से काम कर रहे हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आती है दोस्तों तो एक लाइक ज़रूर मार देना। अगर आप लोग पहली बार आ रहे हो चैनल पर तो मेक श्योर नीचे जो लाल वाला सब्सक्राइब बटन है उसको ज़रूर दबा देना और बगल में नोटिफिकेशन बेल उसको भी ऑन कर देना, क्योंकि ऐसी डेली जो अपडेट्स मैं आप लोग के लाता रहता हूँ। दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए thank you, good bye and take care.